नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Pramila boutique पर। आज हम करेंगे कढ़ाई वाले सिल्क के सूट की कटिंग। कढ़ाई वाला सूट काटते हुए मैं किन खास बातों का ध्यान रखना चाहिए ये मैं आपको बताऊंगी। ये सिल्क का कपड़ा है, ऊपर ये छोटे छोटे स्टोन लगकर फ्लावर के ऊपर ये स्टोन लगाए हुए हैं, नीचे ये पट्टी दी हुई है, ये इसके अंदर अटैच है, ये कपड़े पे ही किया गया है वर्क। नीचे ये समोसा लेस लगी हुई है, ऑल ओवर ये सूट है। ये हमने पूरा कपड़ा खोल लिया है। ये हमारी नीचे कढ़ाई दी हुई है, फोल्ड करने का कपड़ा अलग से है, इसके साथ ही अटैच है। इसमें हमें अलग से कपड़ा लेने की ज़रूरत नहीं है, ना ही इसमें हमें पट्टी जोड़ने की ज़रूरत है। सबसे पहले हम कमीज़ में क्या ध्यान रखते हैं, जब हम इसको फोल्ड करते हैं जितना हमारा घेर है उस हिसाब से, अगर इस पे कढ़ाई दी हुई है तो हम इसको ऐसे मिला के, ना कि हम कपड़े का बीच लेते हैं, अगर बीच दे रखा है तो ठीक है, अगर नहीं दे रखा है, साइड में कढ़ाई दे रखी है, तो हम पहले कढ़ाई को मिलाएंगे, कम ज़्यादा का बाद में देखेंगे। ये नीचे से कढ़ाई मिला के और ये ऊपर इस तरह से इसका सेंटर पॉइंट लेंगे। काटते हुए हम कपड़े को उल्टा रख लेंगे क्योंकि जो हमारे निशान हैं वे उल्टी साइड लग जाएं। इस तरह से हम कपड़े को रख लेंगे। पहले हम फ्रंट हिस्सा निकालेंगे। ये देखिए इस तरह से हम बिछा लेंगे इसको। इसमें एक पट्टी हम, एक हमारा ये हिस्सा है जो कम है, एक ज़्यादा है, इससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमें फ़र्क पड़ता है कढ़ाई से जो हमने मिला ली है। इससे जो हमारा ये कटवर्क का डिज़ाइन है ये बिल्कुल सेम रहेगा। ये देखिए कोने से कोना मिलाएंगे और इसको ऐसे रख लेंगे।
पहले हमने कपड़े को अच्छे से बिछा लेना है, इसमें कोई सड़वट वगैरह नहीं रहने देनी है। इस तरह से हम पहले अच्छे से कपड़े को बिछा लेंगे। ये रख लिया हमने इसको इस तरह तरीके से। अब हम करेंगे कमीज़ की कटिंग। सबसे पहले हम कमीज़ की लेंथ लेते हैं। हम चाहे कमीज़ काटें, सलवार काटें, बाजू काटें, कुछ भी काटें, सबसे पहले हमें लंबाई का पता करना होता है। लंबाई कितनी है, हम लंबाई को ही नापते हैं। लंबाई नापते हुए हमारी ये पट्टी अलग से फोल्ड की हुई है, तो हमें एक्स्ट्रा कपड़ा लेने की या छोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो हम यहाँ से नापेंगे। हमारी कमीज़ की लेंथ है चालीस इंच तैयार, यहाँ तक हमारी तैयार है। हाफ इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे। चालीस इंच पर हम निशान लगा लेंगे। साढ़े छः इंच का हम तीरा लेंगे। साढ़े छः इंच का ये मुड्डा लेंगे। बड़े ध्यान रखते हुए हम निशान लगाएंगे। फिटिंग का निशान लगाने से पहले हम एक इस तरह से लाइन खींच लेंगे। जहां हमने मुड्डा बनाना है, जितने हमने मुड्डे की लंबाई ली है वहां पे हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इसी तरह हम फिटिंग का निशान यहाँ से सात इंच पर हम फिटिंग का निशान लेते हुए यहाँ एक ऐसे ही निशान लाइनिंग ले लेंगे, जो हमने ये निशान लगाया है इसके ऊपर से इस तरह से। इसी तरह हम पहले हिप का निशान ले लेंगे। हिप हमारी होती है चौबीस चौदह इंच पर। एक निशान हम यहाँ ले लेंगे। इस तरह से हम निशान लगा लेंगे। और अब लगाएंगे हम चेस्ट का निशान। चेस्ट हमारी कितनी है, अठारह इंच तैयार। कमर हमारी कितनी है, साढ़े पंद्रह इंच तैयार।
हिप हमारी कितनी है? उन्नीस इंच तैयार है। इस तरह से हम ये निशान लगा लेंगे। और जो हमने ये चेस्ट का निशान लगाया है इसको कमर के निशान से मिलाएंगे, ऐसे धीरे धीरे गोलाई देते हुए। अब कमर के निशान को हम हिप से मिलाएंगे। अब लगाएंगे हम घेर का निशान। घेर हमें कितना तैयार रखना है? उन्नीस इंच ही हमें घेर की चौड़ाई रखनी है। इसी तरह हमने ये सभी निशान लगा लेने हैं। अब करेंगे हम मुड्ढे की गोलाई। मुड्ढे की गोलाई करेंगे हम सवा इंच। जैसे कि मैं पहले भी वीडियो में बता चुकी हूँ, अगर हमारी बीस की चेस्ट है या बीस से ऊपर है तो हम करेंगे मुड्ढे की डेढ़ इंच की गोलाई, अगर उससे कम है तो हम करेंगे सवा इंच की गोलाई। यहाँ तक हम ऐसे निशान लगा लेंगे। हाफ इंच हम इस तरीके से तीरे की, मतलब ये थोड़ी सी तिरछी कटिंग करेंगे। अपने शरीर के अकॉर्डिंग हमें कटिंग करनी है, तो हमें थोड़ा सा यहाँ तिरछा देना है हाफ इंच का। दो दो इंच का मार्जिन छोड़ के हम एक और निशान लगाएंगे एक्स्ट्रा कपड़े के लिए। इस तरह से हम निशान लगाएंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। इस तरह से हम कटिंग कर लेंगे। ये हमारा सिल्क का कपड़ा है, इसलिए थोड़ा सा स्लोली हम कटिंग करेंगे।
ये होगी हमारी फ्रंट हिस्से की कटिंग। अब करेंगे हम बैक हिस्से की कटिंग। इसको हम इस तरीके से रख लेते हैं। अब देखिए हम बैक वाला हिस्सा कहाँ से निकालते हैं। इसमें हमारी ये एक तो चौड़ी पट्टी है और एक बीड़ी पट्टी है, मतलब हमारा हमारी जो ये कढ़ाई थी एक तरफ ज़्यादा थी, एक तरफ कम थी। तो यहाँ ये जहाँ जिस तरफ से ये जो हमारी चौड़ी है उधर से हम निकालेंगे सलवार के फट्टे, और जहाँ जिस तरफ से ये बीड़ी फट्टी है इसको हम निकाल लेते हैं। इधर से हम कपड़े को एक सार करेंगे। इस तरह से हम कपड़े को सीधा कर लेंगे और इस पट्टी को निकाल देंगे और इधर से हम इसकी बैक साइड निकालेंगे। चौड़ाई के हिसाब से हम फोल्ड करेंगे। इस तरीके से हम रख लेंगे फोल्ड करके। जो हमने फ्रंट हिस्सा निकाला था उसको ऐसे इसके ऊपर रखेंगे, ऐसे के ऐसे। इसकी ये पोटी पट्टी इसके साथ अटैच है, इसकी हम अलग से लेंगे। नीचे हम फोल्ड करने का ढाई इंच कपड़ा छोड़ देंगे। इस तरह से हम रख लेंगे कमीज को। कानी को हम अलग से, मतलब कानी के जो अंदर अंदर हम बिछाएंगे, क्योंकि कानी में कई बार खिंचाव बन जाता है। ये इस तरीके से हम रख लेंगे। इसमें हमें क्या करना है, वैसे तो हमें बैक वाला हिस्सा इसके बिल्कुल सेम काटना है। इसमें हमें क्या ध्यान रखना है, इसमें बैक वाला हिस्सा फ्रंट वाले हिस्से से एक इंच ज़्यादा लेंगे। बाकी इसकी सारी कटिंग हम सेम करेंगे।
इसी तरह थोड़ा सा तिरछापन देंगे तीरे में। ये कानी को निकालते हुए इसकी कटिंग कर लेंगे। बैक वाला हिस्सा जितना हमें इसका फोल्ड करना है वहाँ पे एक छोटा सा कट लगाएंगे। और फ्रंट हिस्से के आर्म होल की कटिंग करेंगे। जो हमारा ये तीरा है इसका मतलब सेंटर पॉइंट लेंगे और यहाँ हम इंची टेप रखेंगे, पौना इंच पर हम निशान लगाएंगे। तीरे के कॉर्नर से लेते हुए हल्का हल्का इस तरह से हम इसकी गोलाई करेंगे। इस तरीके से हम उंगली पे कपड़े को उठाएंगे, उंगलियों पर, और इस तरीके से हम फ्रंट हिस्से की कटिंग कर देंगे। साढ़े सात इंच का हम बैक का गला लेंगे, ढाई इंच हम गले की चौड़ाई लेंगे। इस तरीके से हम गले की कटिंग कर लेंगे। ये थी होगी हमारी कमीज के फ्रंट और बैक हिस्से की कटिंग। अब है हमारे पास ये कपड़ा, जो ये कमीज के साइड से कपड़ा बचा था इसमें से निकालेंगे हम फट्टे।
ये जो हमारा एक एक स्टोन है इसे हम सिलाई में लेंगे। सलवार की हमारी लंबाई है सैंतीस इंच, पाँच इंच हम ऊपर बेल्ट का निकाल देंगे और हम गोडे को नापेंगे। चाहे तो हम इस तरीके से पाँच इंच ऊपर निकाल दें और यहाँ लगाएं, या हम साढ़े बत्तीस इंच, बत्तीस इंच में हाफ इंच हम जो हमारी पोचे की पट्टी में जाएगा उसमें जाएगा, तो हाफ इंच हम एक्स्ट्रा लेते हैं। साढ़े बत्तीस इंच भी हम यहाँ ले सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से नापेंगे तो हम यह हमारा साढ़े बत्तीस इंच है और इसको अलग से निकाल लेंगे। ये निकाल लेंगे हम गोडे। गोडे की चौड़ाई है हमारी, हमें दस इंच गोडे की चौड़ाई रखनी है क्योंकि साढ़े पाँच इंच के हमें पोंचे तैयार रखने हैं। कलियां हमें नीचे से ही लेनी है, मतलब बिल्कुल पोंचे के अंदर से हमें कली लेनी है। दोनों को अलग-अलग कर लेंगे। अब ये जो हमारा कपड़ा है पहले इसको हम एक सार कर लेंगे। इसमें जो ये एक्स्ट्रा कपड़ा है या जो ये अटैच है इसके साथ, इसको हम अलग निकाल लेंगे। ये इस तरीके से हम कपड़े को रखेंगे। इस तरह से हम अलग निकाल लेंगे ये जो हमारा कपड़ा है। पहले हम इसका देख, देखते हैं कि इसमें किस चीज़ में यूज हो सकता है। इससे हम बेल्ट निकालेंगे।
बेल्ट की चौड़ाई रखनी है हमें साढ़े सात इंच। बेल्ट की लंबाई रखनी है हमें इक्कीस इंच तैयार। ये देखिए, ये जो हमारा कपड़ा बचा है इसे हम पोचे की पट्टी में यूज करेंगे, तो इसको एक साइड रख लेते हैं। इक्कीस इंच, इंच हमें तैयार करनी है बेल्ट। इसमें बीच से कट कर लेंगे। तो हमारे कमीज़ का फ्रंट हिस्सा हो गया, बैक हिस्सा हो गया, हमारी फट्टे हो गए, बेल्ट होगी। तो अब हमें इस कपड़े से निकालनी है बाजू। बाजू बनानी है हमें इसमें से पफ वाली, तो पंद्रह इंच की हमें बाजू की लंबाई तैयार रखनी है। पहले हम बाजू के लिए कपड़ा निकाल लेते हैं। पंद्रह इंच हमें बाजू तैयार रखनी है। इसमें हम आगे फोल्ड करने की पट्टी अलग से लगाएंगे क्योंकि उसमें हमें डिज़ाइन बनाना है। पफ वाली बाजू के लिए हम पाँच इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लेते हैं और इस कपड़े को हम अलग निकाल लेते हैं। पहले करते हैं हम पफ वाली बाजू की कटिंग। पहले हमें जितना मुड्ढा तैयार रखना है उस हिसाब से हम फोल्ड कर लेते हैं।
इस तरीके से। मुड्ढा तैयार रखना हमें आठ इंच, एक इंच इसमें हमें एक्स्ट्रा काफ़ी है। इस तरह से हम रख लेंगे। जो हमारा ये एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हम बंद साइड निकाल देंगे, कानी को हम ऊपर रखेंगे, क्योंकि जो हमारा ये कपड़ा निकलेगा वो इस चौड़ाई में निकलाएगा कि हमें ये कपड़ा हम यूज कर सकें। इस तरह से हम कपड़े को रख लेंगे। सबसे पहले लगाएंगे हम मोरी का निशान। जितनी हमें आगे से मोरी तैयार रखनी है, मोरी रखनी है हमें साढ़े चार इंच तैयार। डेढ़ इंच कपड़ा हम एक्स्ट्रा लेंगे। छः इंच पर हम निशान लगा लेंगे। हाफ इंच आगे छोड़ के हम यहाँ पंद्रह इंच पर निशान लगाएंगे। तीन इंच हमें पौनी बाजू की गोलाई करनी होती है, तो हम यहाँ एक निशान लगाएंगे। पहले हम पौनी बाजू के हिसाब से कटिंग करेंगे। इस तरह से हम निशान लगाएंगे और बाजू की हम गोलाई करेंगे। इस तरीके से तो हो जाएगी हमारी बाजू की कटिंग। अब हम इसमें बनाएंगे पफ। यहाँ पफ के लिए ढाई इंच हम यहाँ निशान लगाएंगे। साढ़े पाँच इंच का हम यहाँ पर निशान लगाएंगे। इस तरीके से हम निशान लगा लेंगे। पफ वाली बाजू के लिए। अब जहां हमने ये निशान लगाए हैं वहां से हम इसकी कटिंग करेंगे।
इस तरीके से कर लेंगे हम पफ वाली बाजू की कटिंग। सेंटर पॉइंट के लिए छोटा सा कट हम आगे की तरफ देंगे और छोटा सा कट हम पीछे की तरफ देंगे। ये बिल्कुल हल्की सी करेंगे हम फ्रंट हिस्से की कटिंग। अब बाजू को हम एक साइड रख लेंगे। ये जो हमारी पट्टी बची है इसे हम जो बाजू के आगे हमने कम कपड़ा लिया था उसमें यूज करेंगे पट्टी के डिजाइन में। अब ये है हमारे पास कलियों के लिए कपड़ा। इसको फोल्ड करेंगे इस तरीके से। और अब हम नापेंगे कली की लंबाई। कली की लंबाई हमें कितनी रखनी है, साढ़े बत्तीस इंच। अब इसमें देख लेते हैं हमारी ये कितनी है। ये हमारी पूरी साढ़े बत्तीस इंच है। इस तरीके से हम कपड़े को रख लेंगे। अब जितनी हमें कली की चौड़ाई रखनी है वहाँ निशान लगाएंगे। कली की चौड़ाई रखनी है हमें दो इंच। दो इंच का निशान ही हम दूसरी तरफ लगाएंगे। इस तरीके से हम निशान लगा लेंगे। यहाँ जो ये निशान लगाया है और ये जो बंद की तरफ जो निशान लगाया है इसको हम ऐसे रख लेंगे। ऐसे इसकी रेब बना के हम इसको रख लेंगे। और ये जो हमारी रेब बन गई, अब इस रेब से हम इसकी कटिंग करेंगे। चाहे तो हम इस पे निशान लगा के और इसको सीधा रख के फिर इसकी कटिंग करें, या जो हमने जिस स्थिति में ये रखा है उसी में हम इसकी कटिंग कर लें।
अगर आपका कपड़ा कम रह जाता है, जैसे हमें कलियों की लंबाई चाहिए थी साढ़े बत्तीस इंच, तो हमारी ये बस साढ़े बत्तीस इंच ही हमारा ये कपड़ा है। अगर आपका कपड़ा इसमें इकतीस इंच रह जाता है तो आप नीचे यहाँ कलियों में जोड़ लगाएं एक डेढ़ इंच, क्योंकि ये हमारी पोचे के अंदर आ जाएगी और इसमें बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा, ना कि आप ऊपर की तरफ जोड़ लगाएं। इस तरह से हम चारों कलियों को एक दूसरे के ऊपर रख लेंगे। इस तरह से हम चारों कलियों को रख लेंगे। चारों कलियों की हमारी चौड़ाई सेम है। ये जो हमारी कानी है ये हमारी मतलब सीधी साइड है, इधर से हमें कलियां जोड़नी है। और ये जो हमारी रेब की ये चोंच है, इधर से निकालेंगे हम आसन, साढ़े नौ इंच का हम आसन निकालेंगे। चारों कलियों का एक साथ हम आसन कट कर लेंगे। और ये जो हमारी दो कलियां अटैच हैं इनको अलग-अलग कर लेंगे। ये होगी हमारी कलियों की कटिंग। हमारी ये अट्ठाईस तीस इंच की कलियों की चौड़ाई है। ये हमारी हैवी सलवार है, इसे हम नॉर्मल नहीं बोल सकते, नॉर्मल कलियों की सलवार होती है हमारी। ये देखिए हमारी उनतीस तीस इंच की कलियां हैं, बाईस पच्चीस इंच की सलवार कलियां हमारी नॉर्मली सलवार में डलती हैं। ये होगी हमारी ऑल ओवर सिल्क वाले सूट की कटिंग। ये होगी हमारी कली, ये होगी हमारी बाजू, ये होगी हमारी बेल्ट, ये है हमारे फट्टे। और ये है हमारी कमीज। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।